Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके Nokia 6.1 plus में यदि इसका वॉल्यूम की वर्क नहीं करता है तो आप उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो मैं आपको इसकी सप्लाई है उसको कंप्लीट आपको बताने के साथ साथ आपको समझाने भी वाला हूँ कि हमारे इसमें वॉल्यूम प्लस और माइनस की सप्लाई है वो किन कॉम्पोनेंट से होते हुए हमारी कौन सी आईसी में जाता है। तो दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारा इसका ये Nokia 6.1 plus का मदरबोर्ड है और इसके यहाँ पर पीछे की तरफ देख सकते हैं ये इसकी सिम ट्रे है, ठीक है। उधर की साइड आप देख लीजिए, ये वाला हमारा इसका जो ईयरफोन का जैक है उसके नीचे की तरफ जो आपको ये पांच एंटीना आपको दिखाई दे रहे होंगे, उसमें से ये वाला एंटीना और ये वाला एंटीना, ये है हमारे इसका दोनों ग्राउंड मतलब माइनस वाला है, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों जो ये वाला आपको एंटीना दिख रहा है, ये वाला, ये है हमारे इसका वॉल्यूम माइनस का एंटीना, ठीक है, वॉल्यूम माइनस का एंटीना है। और उसके बाद में ये वाला जो एंटीना है वो है इसका वॉल्यूम प्लस का एंटीना। और उसके बाद में जो ये वाला आपको एंटीना दिखाई दे रहा है वो हमारा इसका पावर की का एंटीना। दोस्तों हम इस वीडियो में पावर की के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि मैंने इसका वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। तो दोस्तों हम यहाँ पर सबसे पहले वॉल्यूम प्लस की सप्लाई को समझते हैं कि वॉल्यूम प्लस की सप्लाई है वो किन कंपोनेंट से होते हुए हमारी कौन सी आईसी में जाता है, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले हमारे जो ये वॉल्यूम प्लस है इसकी सप्लाई आती है हमारे इस वाले टेस्ट पॉइंट पर, ठीक है। जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला टेस्ट पॉइंट है, इस पर हमारे वॉल्यूम प्लस की सप्लाई आती है। उसके बाद इसके पास में यहाँ पर नीचे एक कैपेसिटर लगा है, इस वाले कैपेसिटर के अंदर यहाँ पर ये आ जाती है इस वाले में। और उसके बाद दोस्तों हमारे इस वाले रजिस्टर में जाती हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद ये रजिस्टर सीरीज में रहता है, उसके बाद इस वाले पॉइंट से निकलती है, उसके बाद किस जगह जाती है उसको हम समझते हैं। उससे पहले इसकी वॉल्यूम माइनस की सप्लाई को समझ लेते हैं। वॉल्यूम माइनस की सप्लाई इस वाले पॉइंट पर आती है। उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर इसके नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ये वाला एक कैपेसिटर लगाएं, इस वाले कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर यहाँ पर ये आ जाती है, ठीक है। इस वाले पॉइंट पर ये सप्लाई आ जाती है। और उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर इस वाले रजिस्टर में जाती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर आती है और उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद ये वॉल्यूम माइनस की सप्लाई जाती है दोस्तों हमारे सीधा इस पावर आईसी में, ठीक है। जो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ये वाली पावर आईसी है, इस वाली पावर आईसी के अंदर हमारे यहाँ सप्लाई जाती है। दोस्तों यहाँ पर दो पावर आईसी, एक पावर आईसी ये है, एक पावर आईसी ये है। उसमें जो ऊपर वाली आईसी है उसमें वॉल्यूम माइनस की सप्लाई जाती है और उसके बाद में आप जो ये वाला वॉल्यूम प्लस की सप्लाई है वो आती है हमारी इस नीचे वाली पावर आईसी में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं होता, सीधा हमारी इस पावर आईसी में आ जाते हैं वॉल्यूम प्लस की सप्लाई, ठीक है। इस तरीके से होता है दोस्तों हमारे Nokia 6.1 plus में इसका पावर की सॉरी वॉल्यूम की का वेज। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर आपकी इस वॉल्यूम प्लस या माइनस की लाइन में, अगर वॉल्यूम माइनस की लाइन में शॉर्टिंग आ रही है तो आपको क्या करना है, इस वाले रजिस्टर को आपको हटा देना है। आपका ऑटोमेटिक अगर वर्क करता है तो भी आप इस कैपेसिटर को हटा सकते हैं क्योंकि इस कैपेसिटर की शॉर्ट होने की वजह से हो सकता है। और अगर आपका ये रजिस्टर ख़राब हो जाता है तो आपका बिल्कुल भी वॉल्यूम की वर्क नहीं करता है। तो आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि इधर ग्राउंड रीडिंग मिल रही है या नहीं मिल रही। अगर इधर नहीं मिल रही है तो इस पॉइंट पर चेक करें, अगर आपको यहाँ पर मिल रही है तो फिर आप समझ लीजिए ये वाला आपका रजिस्टर ख़राब हो चुका है। यहाँ पर वन किलो ओम का दूसरा आप रजिस्टर लगा सकते हैं, ठीक है।
और उसके बाद दोस्तों अगर इधर भी आपको रीडिंग नहीं मिलती है तो समझ लीजिए हमारी पावर आईसी का प्रॉब्लम रहता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसमें इसकी वॉल्यूम प्लस और माइनस की के ट्रैक को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। अगर वॉल्यूम प्लस ऑटोमेटिक वर्क कर रहा है तो इस वाले कैपेसिटर को आप हटा दीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों और फिजिकल तौर पर भी चेक कीजिए, ऐसा नहीं है आप सिर्फ इस कैपेसिटर को हटा दें कि आप ये भी ध्यान दें कि ये वाला जो वॉल्यूम प्लस का एंटीना है वो आपकी इस वॉल्यूम माइनस इस सॉरी इस ग्राउंड के साथ शॉर्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है, या इस एंटीना के साथ शॉर्ट तो नहीं हो रहा, वो आप चेक कर लीजिए अगर ऑटोमेटिक वर्क करता है तो। और उसके बाद वॉल्यूम माइनस वाला इसके साथ शॉर्ट तो नहीं हो रहा है, वो भी आप चेक कर ले फिजिकल तौर पर आपके मोबाइल में, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आप इसमें वॉल्यूम प्लस और माइनस की की सप्लाई को अच्छे से समझ सकते हैं और अपने मोबाइल को रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो के साथ। दोस्तों वीडियो एंड करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, एक बार चैनल को जाकर ज़रूर चेक करें कि जो दोस्तों मैं अपने इस वीडियो में अपने इस चैनल पर आपको अलग अलग मॉडल के अलग अलग तरह के जो सोल्यूशन आपके लिए लाता रहता हूँ वो आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है। अगर हेल्पफुल रहता है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो इस चैनल पर आते रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।